अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आए दिन हमारी ज़िंदगी में वो मोड़ आते हैं, वो घड़ी आती है, वो घड़ी या वो वक्त आते हैं जहाँ पे हमारा दिमाग काम नहीं करता। उस वक्त हमें ये सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि हम अब आगे क्या करेंगे। यानी कुछ ऐसी परेशानियाँ, कुछ ऐसी मुश्किलें आ जाती है ज़िंदगी में जो इंसान सोचने पर मजबूर हो जाता है कि हम इस मुश्किल वक्त में कैसे अपनी ज़िंदगी को संवारें, कैसे अपने हौसले को बुलंद करें। कुछ ऐसी खामियाँ होती है या कुछ ऐसी कमियाँ होती है जो हमारे दिल को भी घबराहट पहुँचाती है। ऐसी चीज़ें हम आज की इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं जिससे आपके दिल को सुकून मिलेगा और आप कामयाबी की तरफ पहुँचेंगे अगर इस अमल को करते हैं तो। Qurani wazifa है, कुरानी अमल इतना पावरफुल और इतना बेहतरीन होता है कि अगर कोई मर्द या औरत इस अमल को करता है, कुरानी अमल को, तो यकीन मानिए उसकी ज़िंदगी को हिला कर रख देता है और उसकी ज़िंदगी को इस तरह बुलंदी की और तरक्की के रास्ते तर, की तरफ ले जाता है जिसका अंदाज़ा आप खुद भी न लगा सकते और ना हम भी सोच सकते हैं। नाज़रीन, हमारी ज़िंदगी में कभी किसी ना किसी चीज़ की परेशानियाँ आती रहती, कभी रिस्क की परेशानियाँ, कभी इज़्ज़त की परेशानियाँ, कभी दौलत की परेशानियाँ, कभी गुर्बती की परेशानियाँ, कभी किसी ना किसी चीज़ का रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हालात ऐसे बनते जाते हैं, बस से बदतर होते जाते हैं जिस पर हम सोचने पर मजबूर हो जाते हैं और हम अल्लाह की तरफ मायल नहीं होते बल्कि हम और मुंह फेरते रहते हैं। जब बहुत ज़्यादा परेशानियां आ जाती है तब हम अल्लाह का नाम ज़िक्र तज़किरा करने लगते हैं। हमें चाहिए कि हम जब भी फ्री रहे तो अल्लाह का कोई ना कोई नाम हम लेते रहें। हम हर वीडियो में एक दो वीडियो ऐसे होते हैं जहाँ पे हम अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र, अल्लाह का नाम का फ़वाइद बताते हैं। तो आपको जो नाम याद रहे, जैसे या अल्लाह हो, या रहमान हो, या रज़ाक हो, या गनी हो, या सत्तार हो, कुछ भी नाम, जैसे निन्यानवे नाम है, कोई भी नाम अगर आपको याद है तो उसका ज़िक्र आप फ्री टाइम में हमेशा किया करें। तो आप अल्लाह का ज़िक्र करेंगे तो अल्लाह आपकी तरफ निगाह रहमत इंशाअल्लाह ज़रूर फरमाएगा। नाज़रीन, कुरानी अमल है, उसके फ़वाइद क्या होंगे जिससे आपकी ज़िंदगी की परेशानियां दूर होगी और आपके क़ल्ब सुकून हासिल होगा, वो मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, समझिएगा, जैसे मैं आपको बताऊं बस उसी तरह कीजिएगा, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदे होंगे। लेकिन उससे पहले एक गुजारिश है कि मैं रोज़ाना Islamic Zikr पर आपकी खिदमत में अच्छी अच्छी बातें और अच्छे अच्छे वज़ाइफ़ लेकर आता रहता हूँ, तो आप मेरा सपोर्ट किया करें जिससे मैं आगे बढ़ूँ, तो मैं आपकी हमेशा हमेशा खिदमत करता रहूँ। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को दबा दे ताकि मेरी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके, और एक प्यारा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा मेरी वीडियो को।
नाजरीन, ये वजीफ़ा किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं, मसलन ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, फ़जर, किसी भी नमाज के बाद। लेकिन असर बाद ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। असर के बाद ज़वाल का वक्त होता है। ज़्यादा बेहतर करने का वजीफ़ा फ़जर के वक्त है। फ़जर की नमाज़ आप पढ़ ले तो जहाँ पर आपने पढ़ी है नमाज़ वहीं पर बैठे रह जाए। शुरू और आखिर में आपको दुरूद शरीफ पढ़ लेना है एक सौ इक्यावन इक्यावन दफ़ा। कोई भी दुरूद शरीफ आप पढ़ सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन बेहतर ये है कि आप दुरूद इब्राहिमी पढ़े, जो नमाज में पढ़ा करते हैं वो आपको याद ही होगा। उसके बाद नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला का एक सूरा जिसको हम सूरा इखलास के नाम से जानते हैं, मैं एक मरतबा पढ़ कर बता दूं, इसको एक हज़ार एक मरतबा पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। नाज़रीन, एक हज़ार एक मरतबा पढ़ने के बाद एक सौ इक्यावन दफ़ा फिर दुरूद शरीफ पढ़ के अल्लाह तबारक व तआला से अपनी परेशानियों के हल के लिए दुआ मांगे, घर में तरक्की के लिए, रिज़्क, बरकत, इज़्ज़त, दौलत, मोहब्बत, कामयाबी, शोहरत, सारी चीज़ों के लिए दुआ मांगे। लगातार इकतालीस दिनों तक आप ये अमल करें, इंशाअल्लाह तबारक व तआला देखिएगा धीरे धीरे ऐसे आपकी ज़िंदगी में फ़ायदे होंगे जिसका अंदाज़ा हम भी नहीं लगा सकते और आप भी नहीं लगा सकते। अगर रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इसको हिस्सा बना ले, यानी इकतालीस दिनों से भी ज़्यादा पढ़ते हैं तो इसका फ़ायदा ही होगा, नुकसान आपका कुछ भी नहीं होने वाला। नाज़रीन, इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके, और एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।